ओम शांति। स्वयं भगवान हमारे परम शिक्षक बनकर आए हैं। वे हमारे परम सदगुरु भी हैं। और जब से उन्होंने पढ़ाना शुरू किया, हमें समय का बहुत महत्व याद दिलाया। लेकिन बहुत आत्माएं हैं, भगवान के बच्चे भी, जो समय को उतना महत्व नहीं देते जितना समय का महत्व है, या जितना बाबा इसको फोर्स देता है, उतना आत्माएं इसके महत्व से थोड़ी वंचित रहती हैं। इसलिए घंटों घंटों वेस्ट हो जाते हैं। भगवान ने तो कहा संगम का एक मिनट एक वर्ष के बराबर है, क्योंकि एक मिनट में एक वर्ष की प्रारब्ध बनाई जा सकती है। पाँच हजार वर्ष की प्रारब्ध पाँच हजार मिनटों में बनाई जा सकती है। भगवान के महावाक्य थे, एक एक मिनट अगर तुम देह अभिमान का त्याग करोगे तो ये तुम्हारे श्रेष्ठ भाग्य का निर्माण करता रहेगा। तो एक सुंदर समय हमारे हाथ में आ गया है, क्यों नहीं इस तरह सोचें सभी, मेरे साथ चिंतन करो। ऐसा सुंदर भाग्यवान आत्माओं के हाथ में समय आया है तो जन्म जन्म के लिए हम जैसा पद चाहें प्राप्त कर लें। एक, एक जन्म के लिए पद पाने के लिए मनुष्य कितनी मेहनत करता है, तनाव भरी मेहनत होती है। जॉब मिल जाती है फिर कितनी टेंशन्स रहती हैं हम सब जानते हैं। धन कमाना भी कितना भारी काम हो गया है। सब कुछ सहज दे रहा है स्वयं भगवान, भाग्य निर्माण कर रहा है हमारा। तो ये समय हमारे हाथ से न निकल जाए। बाबा ने बहुत पहले कह दिया था, अंत में दो तरह की लाइनें लगेंगी, एक वो जो सर्व प्राप्ति स्वरूप होंगे, सब कुछ ले लिया भगवान से, आया था वो देने, हमने सब कुछ प्राप्त कर लिया। और दूसरी पश्चाताप करने वालों की लाइन, जिसमें वो लोग बहुत बुरी तरह से परेशान होंगे, पश्चाताप करेंगे कि भगवान आया, हमें रोशनी मिली, हम सब जानते थे, पर हमने समय वेस्ट किया, हम समय का पूरा फायदा नहीं उठा पाए। करें बात अपने से, मेरा संगम युग का समय कैसे कैसे बीत रहा है, व्यर्थ में, उलझनों में, परेशानियों में, चिंताओं में, बिना मतलब की बातों में।
कैसे बीत रहा है सुंदर समय? कईयों के पास समय बहुत होता है, लेकिन उन्हें उसका यूज करना नहीं आता। वे बिताते रहते हैं ऐसे टाइम, केवल सोकर नहीं, गपशप लगाकर, फोन पे लगे रहकर, इधर उधर के साइड, गंदी साइट पर जाकर, कहते टाइम पास कर रहे हैं। अरे इस टाइम को पास करो भगवान से श्रेष्ठ भाग्य लेने में तो कितना आनंद आ जाएगा। जन्म जन्म कभी भी असफलता का मुंह देखना ना पड़े, जन्म जन्म कभी भी हार का कड़वा स्वाद न चखना पड़े। सदा खुशियों से हमारा जीवन भरपूर रहे। जन्म जन्म पांच हजार वर्ष तक ऐसा सुंदर बीज इस समय पर हम अपने अंदर डाल रहे हैं। तो क्या बीज डालना नहीं आता? अगर टाइम है तो उसे सफल करो, नहीं है तो कर्मों में उसको सफल करो। कर्म योगी बनकर कर्मों में अच्छे अच्छे अभ्यास करो। समय बहुत कीमती वस्तु है। समय को डिफाइन करना इतना सहज नहीं है। What is the time? समय तो बीत रहा है, पर समय हमें कुछ देकर जा रहा है या हमसे कुछ लेकर जा रहा है, निगेटिविटी देकर जा रहा है या परम आनंद देकर जा रहा है, ये हमारा अपना प्राइवेट विषय है, सबका व्यक्तिगत विषय। सभी विचार कर लें, संगम का समय मुझे कैसे बिताना चाहिए। सवेरे सवेरे भगवान से जो परम सदगुरु बनकर बैठते हैं, क्या क्या ले लेना चाहिए। सारे दिन भी मुझे किस तरह ईश्वरीय आज्ञाओं का पालन करते हुए, अपने मन बुद्धि को कुछ सुंदर अभ्यास देते हुए पूरे दिन के समय को व्यतीत करना चाहिए। तो सभी बुद्धिमान हैं, और बुद्धिमानी की एक डेफिनेशन ये भी है कि बुद्धिमान वही है जो अपने समय को सफल करे। दुनिया में भी तो यही है ना, आप सब दुनिया में रहते हैं। आपको कोई विशेष कार्य करना है, काम एक घंटे का आप दो घंटा लगाते हैं, आप जानते हैं आपका भविष्य सुंदर नहीं होगा। और काम एक घंटे का और आप उसे चालीस मिनट में करके पूरा कर देते हैं। कहीं भी आप काम कर रहे हैं, आपके बड़े आपसे बहुत प्रसन्न होंगे और आगे बढ़ा देंगे। तो समय को महत्व दें, समय आपको महान बना देगा, समय आपको सफल कर देगा। अगर कोई मनुष्य समय को महत्व नहीं देता तो समय आने पर समय भी उसका साथ नहीं देता है। ये बहुतों को देखा गया। कहते हैं सब कुछ अच्छा चल रहा था, पर लास्ट मोमेंट में सब खेल बिगड़ गया। ये इस टाइम बीज डालने की बात है। बीज अच्छा नहीं डाला था तो टाइम ने, समय ने साथ नहीं दिया। अब तो युग परिवर्तन का समय आ रहा है।
समय को सफल करें, यही सफलता का आधार है, जन्म जन्म की सफलता का आधार है। विद्यार्थियों के लिए समय कितना कीमती है, कितना सुंदर है, सब जानते हैं। विद्यार्थी अगर समय पर अपनी तैयारी नहीं करते तो एग्जाम के समय जैसा बहुतों को हो रहा है, सब कुछ भूल रहा है, रात दिन पढ़ने के बाद भी याद नहीं हो रहा है। और विद्यार्थियों को मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, रात दिन पढ़ने के साथ अपनी नींद का भी ध्यान रखना। सात घंटे नींद तो आपको चाहिए ही, बहुत ही आप काटना चाहो तो आधा पौना घंटा और कम कर दो, लेकिन आप सोचें आप चार घंटे ही सोएंगे, इससे ब्रेन पर बहुत बुरा असर आता है और आपकी मेमोरी वीक होती जाएगी। और बहुतों के साथ ऐसा होता है कि एग्जाम के समय सब कुछ भूल गए। तो प्रॉपर नींद, प्रॉपर डाइट, प्रॉपर अपनी प्रिपरेशन, तीनों चीज़ों की आवश्यकता है। समय से पहले ही हम तैयार हो जाएं, समय आने पे तैयार होंगे ऐसा नहीं। तो देखो भगवान ने कितनी पावरफुल बात कही, समय तुम्हारा इंतजार कर रहा है। कोई व्यक्ति हमारा इंतजार कर रहा है दो घंटे से, हम नहीं पहुंच पा रहे हैं, उसका बहुत इम्पोर्टेंट काम है, उसको पता है कि आप आएंगे तो हमारा ये काम आपके आते ही ठीक हो जाएगा, कुछ करने की जरूरत नहीं रहेगी। तो सोचो, गहराई से सोचें, समय जिनकी इंतजार करता हो वे कितने महान होंगे। कहावत तो यह है, समय किसी के लिए रुकता नहीं, टाइम वेट्स फॉर नन। तो हम कितने महा महत्वशाली हैं। समय जानता है कि ये आ जाएंगे और मेरी स्थिति कैसी हो जाएगी, सतोप्रधानता आ जाएगी, एक गुड टाइम शुरू हो जाएगा। तो हम अपने महत्व को जानते हुए समय को सफल करना सीखें, तब हम समय से पहले संपन्न और संपूर्ण बन सकेंगे। संपन्न माना सभी खजानों में फुल, और संपूर्ण माना हमारी बैटरी हंड्रेड डिग्री चार्ज हो जाएगी। तो क्या हम इतना महत्व समय का जानते हैं, या समय को इतना महत्व देते हैं, या हमारा समय अलबेलेपन में व्यतीत होता जा रहा है? कहीं ऐसा तो नहीं समय बहुत सुंदर हम ऐसे ही बिता दें और अंत में हम पश्चाताप की लाइन में खड़े हो जाएं कि हाँ कितना सुंदर समय आया था, भगवान भाग्य बांटने आया था, भगवान अपना सब कुछ देने आ गया था, और हम हैं जो अज्ञान की नींद में सोए ही रहे। तो ऐसा पश्चाताप का समय हमें न देखना पड़े तो अपने एक एक सेकंड को महत्व देंगे। कोई व्यर्थ बातें करने आता है आपसे, कहीं आप स्वयं छोटी मोटी बातों के पीछे अपना लंबा समय व्यतीत कर देते हैं, सवेरे के समय को सोकर पूरा कर देते हैं, मन में ढिलाई रहती है, कर लेंगे, धीरे धीरे करेंगे, तेज चलने की जरूरत क्या है। तो ये बहुत बड़ी गलती हो रही है। कई लोग ऐसे भी अपने को बुद्धिमान समझते हैं, वो सोचते हैं कि कहीं भी तेज नहीं चलना चाहिए, धीरे धीरे ही चलना चाहिए, यही समझदारी है। पर ये समझदारी नहीं, यह अज्ञानता है। भगवान सब कुछ देने आया हो तो हमें उससे सब कुछ लेना ही है, कुछ भी मिस नहीं कर देना है। तो समय भाग्य बनाने का है, समय वरदान प्राप्त करने का है, समय जन्म जन्म के संस्कारों के बीज डालने का है। समय को सफल करेंगे, हर जन्म में सफलता के अधिकारी बन जाएंगे। हर जन्म में हमें लगेगा कि हमारा अच्छा समय है। जब भी सोचेंगे यही दिखाई देगा मेरा गुड टाइम चल रहा है। तो आओ हम सभी अपने समय को गुड टाइम बनाएं, बेस्ट टाइम बनाएं और सदा ही याद रखें मेरा गुड टाइम चल रहा है, मैं बहुत भाग्यवान हूँ। ओम शांति।